Hello my friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। एक्चुअली आज मैं आप लोगों के साथ बहुत अच्छी सी एक चीज़ शेयर करने के लिए जा रही हूँ। वो हम करेंगे, पेंटिंग करेंगे कपड़ों के ऊपर, और वो हम करेंगे इसकी डाई हम खुद से बनाएंगे। और ये मैंने जैसे एक आलू ले लिया है, इसके लिए हमें जो जो चीज़ें चाहिए, मटीरियल, फैब्रिक पेंट, फिर आपको एक पोटैटो चाहिए होगा डाई बनाने के लिए, ये रूलर चाहिए होगा, एक मार्कर, बॉल पॉइंट कोई भी जो उसके ऊपर कलर दे दे वो चाहिए होगी, और एक कार्व करने के लिए हमें ये नाइफ़ चाहिए होगी। तो अब हम इसकी डाई बनाते हैं। इसके ऊपर मैं ट्रायंगल काटूंगी। ये मैंने 3 सेंटीमीटर लिया है, ये देखें 3 सेंटीमीटर का ट्रायंगल लूँगी मैं। यहाँ पे मैं निशान लगा लूँगी इसका। अब हम इसे काट लेंगे। बस इतना इतना आपने काटना है ताकि वो ऊपर से आपने इसको होल्ड करने के लिए छोड़नी है जगह। अब हम इसे ड्राई कर लेंगे ऊपर से। यहाँ से हम इसे पकड़ेंगे, ठीक है। ये देखें यहाँ से। अब हम कलर एक प्लेट में डाल लेते हैं। अब देखिए ये मैंने फ्रेम में कपड़ा लगा लिया है, और आपने इस तरह से किसी भी टेबल के ऊपर इसे रखना है कपड़े को, इस तरह यूं। इसके नीचे कोई और कपड़ा नहीं आना चाहिए, इसलिए कि नहीं तो जो पेंट होगा उसके ऊपर भी लग जाएगा। इसलिए आपने थोड़ी सी इसको हाइट देनी है, जो नीचे ये वाला टेबल का लेवल है। इस वजह से मैंने इसे बिल्कुल कपड़े को ऊपर नहीं बिछाया है, इसे मैंने यूं फ्रेम के अंदर लगाया है। आपने फ्रेम के अंदर ही इसे लगाना है, अदरवाइज़ क्या होगा कि नीचे जब आप यूं पेंट करेंगे तो वो नीचे लग जाएगा उस जिस चीज़ के ऊपर आप करेंगे, और फिर कपड़े के साथ लग के वो बहुत ज़्यादा ख़राब करेगा उसे। अच्छा, अब ये देखें मैंने इसमें एक कलर डाल लिया है, ऑरेंज कलर। तो अब हमने क्या करना है, यहाँ से इसे लेना है ऐसे यूं, और इसे यूं अच्छी तरह से हमने ऐसे डिप कर लेना है। और जिस भी स्टाइल में आप बनाना चाह रहे हैं आप बनाना शुरू हो जाए। बिस्मिल्लाह।
अब जो ऐसे स्पेस अगर रह जाती है जैसे, तो आपने इस तरह से कॉटन बड ले लें या आप कोई सा भी कोई सा अगर ब्रश है तो ब्रश ले लें, या कोई भी चीज़ है तो वो लेके आप इस तरह से उसको फिल कर सकते हैं। अब हम इसको वॉश कर लेते हैं। वॉश करने के बाद हम दूसरा पेंट इसके ऊपर लगाएंगे। अब मैंने इसे वॉश कर लिया है। अब हम इसको इस तरह से ड्राई कर लेंगे और अब मैं दूसरा कलर इसमें लगाऊंगी। ये देखिए, मैंने अब ब्लैक कलर लिया है। अब हम इसे दोबारा वॉश कर लेंगे। अब जितने मर्जी कलर आप इसके ऊपर ऐड करते जाएं, तो इसे हम इसके ऊपर मैं रेड कलर ऐड कर लूँगी। तो अब हम इसे ड्राई करने के लिए छोड़ देते हैं। ये देखें जी, ड्राई होने के बाद ही इसकी इस तरह से हो जाता है। और उसके बाद आप अगर आप इसे डेकोरेट करना चाह रहे हैं तो किसी भी तरीके से हम कर सकते हैं इसे डेकोरेट। मैं जैसे ये वाले मेरे पास छोटे वाले सितारे हैं तो मैं इनके साथ करूँगी। अगर आप नहीं भी करना चाह रहे तो it's okay, ये अदरवाइज़ ही बहुत अच्छा लगता है। इसी तरीके के साथ आप इसे किसी भी तरीके से कर सकते हैं डेकोरेट। आप इसमें फ्रेंच नॉट्स बना सकते हैं, आप इसमें पर्ल्स लगा सकते हैं। ये देखें, ये इतनी जल्दी बन जाता है और इतना इजीली बन जाता है। आप इसे बनाइएगा ज़रूर, बल्कि अपने बच्चों को भी डाइज बना के दें ताकि वो अपने कपड़ों के ऊपर खुद से ये इस तरह से करें। आजकल वो फारिग हैं, छुट्टियाँ हैं, घर में भी हैं, तो वो बहुत अच्छे तरीके से बना सकते हैं, तो उनका फ़न भी हो जाएगा। तो ये था हमारी आज की पेंटिंग जो हमने बनाई है, जो हमने अपना फैब्रिक पेंट किया है। तो होपफुली आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। प्लीज़ इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा दूसरा चैनल फाइम्स किचन एंड लाइफस्टाइल, उसे भी सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को लाइक करें। Thank you.